हाय, केम छो मजा में छो आ गया आपका अपना डॉक्टर डॉक्टर छोटो लेकर फिर एक ऐसी न्यूज़ न्यूज़ नहीं है। आ, पहले गाना सुना दूँ। तुझे देखा तो ये जाना सनम प्यार होता है दीवाना सनम। जी हाँ तुझे जब देखा ओमिक्रोन तब पता चला तेरा सिम्टम क्या है। अभी तो पता ही कुछ नहीं किसी को सिम्टम ही नहीं पता ओमिक्रोन के क्योंकि ओमिक्रोन के सिम्टम कुछ अलग होते हैं इसीलिए साउथ अफ्रीका के डॉक्टर्स कह रहे हैं इसीलिए यूरोप के कंट्री शायद पकड़ नहीं पाए इसीलिए लेट हो गया वहाँ पे क्योंकि हमने ज़्यादा गौर किया हमारी जीन सिक्वेंसिंग थोड़ी ज़्यादा है तो हमने पकड़ लिया। वैक्सीनेशन कम है जीन सिक्वेंसिंग ज़्यादा है साउथ अफ्रीका में। अब बताता हूँ आखिर सिम्टम्स क्या होते हैं। इस ओमिक्रोन <clears throat> की वजह से अगर डेंगू होगा तो उसके सिम्टम क्या होंगे और डेल्टा के सिम्टम कुछ अलग थे तो यही आज मैं बताने जा रहा हूँ। पहली चीज़ एक्सट्रीम टायर्डनेस बहुत ज़्यादा थकान नंबर वन। थकान मसल पेन सोर थ्रोट गले में किचकिच और ड्राई कफ ये सिम्टम तो हैं, ठीक है। क्या नहीं है जो डेल्टा में था, यहाँ पे ऑक्सीजन लो नहीं हो रही है। <laughs> अच्छी बात है, ये अच्छी बात है, ऑक्सीजन लो नहीं है भाई। मैं इसीलिए कहता हूँ ओमिक्रोन हो जाता तो ज़्यादा अच्छा था डेल्टा से। तो ओमिक्रोन का आना कोई मुझे नहीं लगता कोई बहुत ज़्यादा चिंता का विषय है, बल्कि अच्छा है कि डेल्टा को रिप्लेस कर दे अगर जाके वहाँ यूरोप में, तो कम से कम मरेंगे कम लोग। अभी तक ऐसा लग रहा है, अभी तक ये लग रहा है क्योंकि माइल्ड डिजीज है, सीरियस नहीं हो रहे हैं पेशेंट। और क्या है, लो लॉस ऑफ स्मेल और टेस्ट नहीं है, जैसा कि डेल्टा में पाया जा रहा था कि अगर आपका लॉस ऑफ स्मेल और टेस्ट चला गया तो समझ लो हो गया, बस फिर तो हो ही गया। यहाँ पे ऐसा नहीं है, इसीलिए पकड़ना भी मुश्किल है थोड़ा सा। यंग पीपल में ज़्यादा हो रहा है, चालीस साल से कम लोगों को ज़्यादा हो रहा है, तो मैं बच गया <laughs> बुढ़ा जो हूँ। तो सबसे बड़ी बात कि फीवर कॉमन नहीं है, हाई ग्रेड फीवर बहुत कम लोगों में पाया गया। बुखार का ना होना, हल्का फुल्का बस बद, बस बदन दर्द, थकान, ये सब सिम्टम है। बुखार उतना कॉमन नहीं है और एडमिशन की जरूरत भी नहीं पड़ रही है, क्योंकि ऑक्सीजन कम नहीं होगी तो एडमिशन की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। तो कुल मिला के माइल्ड इलनेस है, सिम्टम थोड़े अलग इसलिए हैं कि फीवर नहीं आ रहा है और ज़्यादा और स्मेल का और टेस्ट का बने रहना, उसका ना चले जाना और ऑक्सीजन का लेवल का कम ना होना, तो ये कुछ अलग सिम्टम है डेल्टा से। तो इसलिए मैं कहूँगा ये दाग अच्छे हैं। लोग इतने घबराए पड़े हैं ओमिक्रॉन के मामले में, मुझे तो लगता है ये अच्छी खबर है। अब लेकिन लोग कहेंगे सर वैक्सीन इस पर काम नहीं करेगी, फलाना है, ढिमका है, ये है, वो है, ये चलता रहेगा यार, है ना। डेल्टा होके जा चुका है, सबका बाप होके यहाँ से जा चुका है, ऐसी तैसी करा के जा चुका है, हमारे अंदर इम्यूनिटी बन चुकी है, हमें कुछ ना होने वाला, ये मैं मान के चलता हूँ। फिर भी फिर भी फिर भी मास्क लगा के रखना है, ठीक है, क्योंकि डेल्टा भी गया थोड़े हिंदुस्तान से, तो मास्क अभी लगा के रखना है। और मुझे कोई खतरा नजर नहीं आता अपने देशवासियों के लिए, ठीक है। तो मैं आप लोगों के लिए दुआ भी करूंगा, दवा भी दूंगा, और क्या करूं, एंटी ओमिक्रोन एंटी डेल्टा यज्ञ भी कराने जा रहा हूँ मैं। जो लोग आना चाहें, पंडित लोग प्लीज़ आ जाएं, जो फ्री में काम <laughs> करना चाहें, थोड़ा बहुत यज्ञ आंखों देखा हाल दिखा देंगे यहाँ पे, और क्या। तो ये था एक छोटा सा टॉपिक, ज़्यादा बकवास नहीं करने का, सीधी बात करने का कि ओमिक्रोन ये दाग अच्छे हैं, ये दाग खराब नहीं है। तो चलता हूँ, फिर बोलूँगा क्या अब ओमिक्रोन है डेल्टा की फर्क पैंदा है, बड्डे लोग बड्डी गल्लां है ना। तो मैं बोलता हूँ इसी बात पे, जब फर्क ही नहीं पड़ना तो फिर, बल्कि एडमिशन कम है, सीरियस कम है, तो अच्छी बात है। तो लेकिन हालांकि आगे वाले कुछ आने वाले कुछ दिनों में पता चलेगा, लेकिन ओमिक्रोन हो या डेल्टा हो, दुक्की पे दुक्की हो या सत्ते पे सत्ता, की फर्क पैंदा। दुक्की पे दुक्की हो या सत्ते पे सत्ता, दुक्की पे दुक्की हो या सत्ते पे सत्ता, गौर से देखा जाए तो बस है पत्ते पे पत्ता, कोई फर्क नहीं अलबत्ता, कोई फर्क नहीं अलबत्ता, कोई फर्क नहीं अलबत्ता, कोई फर्क नहीं अलबत्ता। टाणा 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 टू टू टाणा टाणा टू टू टा टा। अब लोग कहेंगे डॉक्टर भी है साला, ये कौन है, किसको पकड़ रहा है। मैं डॉक्टर हूँ भाई, मरीज भी देखता हूँ, साथ में ये नौटंकी भी करता हूँ। किसी को अगर लगता है मैं डॉक्टर नहीं हूँ, मेरे क्लिनिक पे आ जाओ। वैसे तो फीस देख के डर जाओगे, बहुत ज़्यादा नहीं यार, मेरी फ़ीस कम है। Thank you very much. आपका अपना मुन्ना भाई एमबीबीएस, मुन्ना भाई एमबीबीएस।